हेलो बच्चो आज मैं आप लोगो को क्लास 9 की जो ही आपके पास लेटेस्ट एडिशन की आडी शर्मा की बुक है ना इसका जो हम चैप्टर नमबर 2 कर रहे हैं उसकी एक्सेसाइस 2.2 का मैं आप लोगों को को कोशन नमबर 8 कराने वाली हूँ लास्ट क्लास में हमने कोशन नमबर 7 कंप्लीट कर लिया था ठीक है चलिए देखें कोशन नमबर 8 में आप से यहां क्या कह रहे हैं If 3 raise to 4x is equal to 81 raise to minus 1 and 10 raise to 1 upon y is equal to 0.0001 find the value of 2 raise to minus x plus 4y आपको यहां यह information दे रखें और आपको इसकी value find करने हैं कैसे करेंगे वो यहां देखें पहले आप यहां से x की value निकाल लो और यहां से y की value निकाल लो उसके बाद इसमें put कर दो ठीक है कैसे निकालेंगे 3 raise to 4x is equal to 81 raise to minus 1 है क्या मैं इसको यह लिख सकती हूँ 81 को 3 raise to 4 और यह minus 1 ऐसी है पार पे पार है multiply हो जाएगा तो 3 raise to 4x is equal to 3 raise to minus 4 बेस सेम है तो पार नीचे आ जाएंगी x की value यहां से minus 1 आ गई ठीक है अब उसी तरीके से इस से क्या करो y की value find करो यह दे रखा है तो यहां से मैं point हटा के नीचे क्या कर सकती हूँ 1, 2, 3, 4 डिजित है तो 4 zeros लगा सकती हूँ तो यह बन गया 10 raise to 1 upon y is equal to 1 upon 10 raise to 4 आ गया अब 10 raise to 1 upon y is equal to 10 raise to minus 4 आ गया क्योंकि जब यह उपर जाएगा तो पार negative हो जाएगी है ना अब बेस सेम है तो 1 upon y is equal to minus 4 1 is equal to minus 4y यहां से y की value आ गई minus 1 upon 4 x और y दोनों की value निकल गई इसमें put करें चलो तो 2 x की जगा minus 1 रख दिया plus 4 y की जगा minus 1 upon 4 रख दिया इस 4 से यह 4 कट गया minus minus plus हो गया देखो यह minus है यह plus है minus हो जाएगा यहां तक clear हो गया यहां गया 2 raise to minus का 3 आ गया clear है यहां तक ठीक है अच्छा यह minus 1 बचा है 4 नी बचा ना तो यह 1 आ जाएगा न ठीक है तो यह 2 raise to 0 आ गया अब जिसकी भी part 0 होती है वो तो 1 होता है ना तो answer कितना आ गया 1 यह था आपके पास question number 8 clear जो question number 9 है next question जो है वो हम अपनी next class में करेंगे आपको इसमें कहीं दिक्कत लगती है comment करके पूछ लीजेगा इससे पहले जितने भी examples है वो channel पर upload है आप उने भी कर सकते हो to solve examples को मिलते हैं next class में वीडियो अच्छी लगे लाइक जरूर कीजेगा अपने friends के साथ में वीडियो को share कीजेगा thank you have a nice day